Good talks के नए वीडियो में आपका स्वागत है। अभी हम लोग चलाने जा रहे हैं अपनी competition सीरीज़। इसमें दुनिया भर में जितने भी अच्छे अच्छे competition होते हैं वो हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। इस competition सीरीज़ का रिव्यू जो लिया गया है, जो रेफरेंस लिया गया है, वो लिया गया studentedge newspaper से, जिसका link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप उस newspaper के ज़रिए इन लिंक्स तक आराम से पहुंच सकते हैं और बाकी सेपरेटली भी इनका लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो competition है वो है 8th annual student review contest. इसको ऑर्गेनाइज़ करा रहा है न्यूयॉर्क टाइम्स। इसके लिए एलिजिबिलिटी है, जो स्टूडेंट है वो 11 से 19 साल के बीच में होना चाहिए और आप दुनिया में कहीं भी हो आप इस competition में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। करना क्या होगा, आपको इसमें क्रिटिक का रोल प्ले करना होगा। क्रिटिक एक वो इंसान होता है जो किसी भी बुक का, मूवी का रिव्यू लिखता है या वीडियो के थ्रू उस रिव्यू को प्रेजेंट करता है। जैसे कि अगर आपको कोई मूवी देखने जाना है तो आप उससे पहले उसका रिव्यू पढ़ते हो, तो वो काम जो होते हैं वो क्रिटिक करते हैं। अच्छा भी लिख सकते हैं, बुरा भी लिख सकते हैं। प्राइजेस क्या है, जीतने वाले का जो काम होगा वो न्यूयॉर्क टाइम्स, जो वहाँ का newspaper है, ठीक है, न्यूयॉर्क टाइम्स, वहाँ पे पब्लिश किया जाएगा। लास्ट डेट है अपना वर्क सबमिट करने की 15 दिसंबर 2022। जो कैटेगरीज हैं, आप मूवी पे भी क्रिटिक लिख सकते हो, कोई भी आपकी फेवरेट मूवी है, ठीक है, उस पर अपना रिव्यू लिख सकते हो, लेकिन ओरिजिनल होना चाहिए। कहीं से कॉपी पेस्ट करोगे तो आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, तो इस बात का ध्यान रखो। फैशन, फूड, गेम्स, किसी भी चीज़ पे आप अपना रिव्यू लिख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट competition की तरफ देखते हैं। यह है Poetry writing competition. नाम से ही बहुत क्लियर है, इसमें आपको पोएम लिखनी है। यंग राइटर्स के लिए है। इसके लिए एलिजिबिलिटी है या तो आप क्लास 10th में होने चाहिए या तो क्लास 11th में होने चाहिए। पूरी दुनिया का कोई भी स्टूडेंट जो क्लास 10th या फिर 11th में वो इसमें पार्टिसिपेट कर सकता है। इसको ऑर्गेनाइज करा रहे हैं कैन्यन रिव्यूज़ USA। Theme क्या होगी जिस पे आपको पोइट्री लिखनी है वो आपके ऊपर बेस्ड है कि आप किस पे पोइट्री लिखना चाहते हैं। आप कोई करंट अफेयर उठा के उस पर पोइट्री लिख सकते हैं, आप अपने पर्सनल किसी भी फेवरेट टॉपिक पे पोइट्री लिख सकते हैं, आपके ऊपर है। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, कोई भी प्रोस मत लिखिएगा। प्रोस मतलब पैराग्राफ मत लिखिएगा, ठीक है। आप जितनी रियलिस्टिक पोइट्री लिख सकते हैं, जो भी करंट आप देखते हैं उससे इंस्पायर होकर पोइट्री लिख सकते हैं, वो लिखिएगा, तो सेलेक्ट होने के आपके ज़्यादा चांसेस हैं। जो लास्ट डेट है इसको सबमिट करने की वो है 30 नवंबर 2022। ज़्यादा डिटेल के लिए आप लोग फिर से लिंक्स में जा सकते हैं, ठीक है। इसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं। थर्ड, थर्ड है राइस चैलेंज। इसको ऑर्गेनाइज करा रहे हैं Summit Futures and Roads Trust. इसके लिए एलिजिबिलिटी है स्टूडेंट जो 15 से 17 साल के उम्र में हैं वो इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आपकी जो उम्र है 15 से 17 साल वो 1 जुलाई 2023 तक ये गिनी जाएगी, ठीक है। उससे पहले उसके बाद में कोई भी सिस्टम नहीं है, तभी आप अगर 1 जुलाई 2023 में जो हैं 15 से 17 के बीच में वही माने जाएंगे। पर्पस क्या है इसका? Raise fund billion people who need opportunity and support life. उन लोगों के लिए फ़ंड इकट्ठा करना जो अपनी ज़िंदगी में अपॉर्चुनिटीज़ की तलाश कर रहे हैं और सपोर्ट चाहते हैं, उनके लिए फ़ंड इकट्ठा करना, यही राइस का मकसद है। चैलेंज क्या है? आपको वर्क करना है नए प्रोजेक्ट पे और उसको कंप्लीट करना है 25 जनवरी 2023 से पहले पहले। एक नए प्रोजेक्ट पे आपको काम करना है और 25 जनवरी 2023 से पहले पहले उस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना है। प्रोजेक्ट क्या हो सकता है? आप कोई भी म्यूज़िक बना सकते हो, आर्ट बना सकते हो, परफॉर्मेंस लिख सकते हो, नए प्रोडक्ट्स बना सकते हो, ठीक है, कोई रिसर्च कर सकते हो। बस आपको कुछ भी करके लोगों को इंकरेज करना है कि वो और क्रिएटिव हो जाएं, जिससे आपकी कम्युनिटी को क्या मिल सके, बेनिफिट मिल सके। जो भी आप मैटर बना रहे हो, वीडियोस बना रहे हो, प्रोजेक्ट बना रहे हो, वो आप इस link के थ्रू इन तक पहुंचा सकते हैं कि आपने क्या काम किया लोगों को इंस्पायर करने के लिए और लोगों की लाइफ में वैल्यू एडिशन करने के लिए। और उस हिसाब से आपको बाद में प्राइजेस भी मिलेंगे। काफ़ी लंबा competition है, 2023 तक का आपके पास टाइम है, ठीक है, मतलब ऑलमोस्ट 2 महीने का टाइम है, तो आप आराम से इसको कंप्लीट कर सकते हैं। फिर फोर्थ competition है practicals ethics and responsibility competition. Ethics and responsibility का मतलब होता है हमारे कर्तव्य क्या हैं, देश के प्रति भी कर्तव्य हो सकते हैं, हमारे खुद के प्रति भी कर्तव्य हो सकते हैं, हमारे परिवार के प्रति भी कर्तव्य हो सकते हैं। इसको ऑर्गेनाइज करा रहा है university of Oxford. Oxford university इसको ऑर्गेनाइज करा रही है। किन क्लास के बच्चों के लिए? तो जो फर्स्ट ईयर और इंटर में बच्चे हैं, ये पूरी दुनिया में कहीं भी के भी बच्चे हों फर्स्ट ईयर इंटर के, वो इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। काम आपको क्या करना है, आपको अपने 3-4 दोस्तों को इकट्ठा करना है और 4 मिनट का एक वीडियो बनाना है, जिसमें जो प्रॉब्लम है आज की सोसाइटी में, जो एथिक्स हम लोग भूलते जा रहे हैं, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी भूलते जा रहे हैं, वो लोगों को याद दिलानी है। आप बहुत क्रिएटिव हो सकते हो, कॉस्ट्यूम्स, प्रॉप्स का यूज़ कर सकते हो, बस आपको अट्रैक्टिव रहना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपके वीडियो को देखें और उस वीडियो में जो आप कहना चाहते हो वो समझ पाएँ। कुछ टॉपिक्स यहाँ पे लिखे हुए हैं, जैसे how we are responsible individual environment, हम लोग अपने वातावरण के और पर्यावरण के प्रति कैसे रिस्पॉन्सिबल हैं, ठीक है। वीडियो गेम्स आजकल हमारी ज़िंदगी में क्या इफ़ेक्ट डाल रहे हैं, जो लोगों को आए दिन बीमारियां होती रहती हैं वो क्यों हो रही हैं, ऐसे करके आप अपने मतलब का कोई भी टॉपिक एक चुन सकते हो। इसका भी लास्ट डेट जो है वो 8 जनवरी 2023 है, ठीक है।
फिर उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट competition है वो है Academic writing competition. इसमें आपको लिखना है। इसको कराने वाले हैं हार्वर्ड इंटरनेशनल रिव्यू USA वाले लोग। एलिजिबिलिटी है फर्स्ट ईयर से इंटर स्टूडेंट कहीं भी दुनिया में हो वो इस पर आ सकते हैं। अपना जो मैटर वो लिख रहे हैं, मैटर की लेंथ जो है वो 800 वर्ड से 1200 वर्ड तक होनी चाहिए और मैटर जो है वो किसी भी टॉपिक से रिलेटेड नहीं होना चाहिए, बल्कि इंटरनेशनल अफेयर्स से रिलेटेड होना चाहिए। ठीक है, इंटरनेशनल अफेयर मतलब कि जो भी पूरी दुनिया में सबसे ट्रेंडिंग टॉपिक्स हैं उन पे, जैसे यूक्रेन रशिया वॉर एंड जो अभी इंग्लैंड में प्राइम मिनिस्टर चेंज हुए हैं वो, ठीक है, ऐसे इंटरनेशनल टॉपिक से आपको ऐसे अपना लिखना है। सबमिशन डेडलाइन इसके लिए है 2 जनवरी 2023। ठीक है, तो आप लोग समझ गए होंगे। उसके बाद लास्ट competition जो है इसमें वो है photography competition. इसको ऑर्गेनाइज करा रहा है टेरी इंडिया, इंडिया वाले इसको ऑर्गेनाइज करा रहे हैं under the European Union EU Clean Energy and Climate Partnership CPC project. इसके लिए दो कैटेगरी हैं। कैटेगरी ए में 10 से 18 साल के बच्चे हैं, कैटेगरी बी में 19 से 25 साल के बच्चे हैं। थीम क्या है? Smart choices for sustainable future, कि हम लोग क्या चीज़ें स्मार्टली चूज़ कर सकते हैं जो हमारे फ्यूचर को क्या कर सके, सस्टेनेबल बना सके, बैलेंस बना सके। तो जो भी आपको अपनी लोकेलिटी के आसपास दिख रही हैं चीज़ें जो आपके फ्यूचर को सस्टेनेबल बना रही हैं, एक डेवलप्ड फ्यूचर बना रही हैं, मतलब सस्टेनेबल मतलब से ये होता है कि स्मार्ट चॉइसेस हैं वो हमारे लिए, मतलब जो पुरानी चलती चली आ रही हैं चॉइसेस हम लोगों ने उसको छोड़ के कुछ नया अपना लिया है। तो आपका काम ये है कि आपको अपने अगल बगल के इलाके को देखना है और जो भी आपको कुछ अलग दिखता है कि इलाके में कहीं डेवलपमेंट हो गया, कुछ अलग दिख गया, जैसे बहुत छोटी सी चीज़ है, पोल लाइट में येलो वाले बल्ब की जगह LED लगी है, तो उससे क्या हो रहा है, बिजली बच रही है, तो उसकी फ़ोटो खींच लेनी है और इनके पास पहुंचा देनी है। इसमें आपको एक चीज़ तो पक्का मिलेगी, वो है सर्टिफिकेट। ठीक है, तो सर्टिफिकेट अगर आपको कलेक्ट करना पसंद है तो आप इसमें ज़रूर पार्टिसिपेट करिए। बहुत सिंपल सा competition है, अपने घर के आसपास घूमिए और जो भी आपको अपने घर के आसपास अलग दिख रहा है जो आपके फ्यूचर के लिए अच्छा हो सकता है उसकी फ़ोटो खींच के इनके लिंक्स पे भेज दीजिए। जो भी 12 सबसे अच्छी फ़ोटोग्राफ होंगी, जब ये लोग अपना कैलेंडर बनवाएंगे, ठीक है, कौन YCC 2023 calendar में आपकी 12 फ़ोटो हैं, जनवरी फरवरी मार्च के हिसाब से हर पेज पे एक फ़ोटो रहेगी, तो जो भी 12 बेस्ट फ़ोटो होंगी वो ये अपने कैलेंडर में छपवाएंगे। तो ये थे आज के लिए आपके कुछ competition. सभी competition का link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और ये वीडियो यहीं पे एंड।